Hello everyone, this is Sonu Chaudhary this side and आज हम लोग जिस कंसेप्ट का डिस्कशन करने वाले हैं that is combined mean. Combined mean जो है हमारा वन ऑफ द टाइप्स है मीन्स में। जैसे हमें पता है कि बहुत सारे मीन्स के टाइप होते हैं, simple mean, geometric mean, weighted mean, harmonic mean, combined mean. So हम combined mean सॉल्व करने वाले हैं आज एग्जाम्पल्स के साथ। हम अपने दो एग्जाम्पल्स करेंगे एंड इसके केस को समझेंगे। Combined mean बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है, एज सच कोई बहुत लंबा चौड़ा कंसेप्ट नहीं है। इलेवेंथ क्लास में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Eleventh, BCom first year, BBA first year तीनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एंड वो कुछ एंट्रेंस एग्जाम्स में भी पूछा जाता है। Combined mean में सिंपली हम लोग क्या करते हैं, हम दो या दो से ज़्यादा सीरीज का जो mean है वो आपस में कंबाइन कर देते हैं, एक कलेक्टिव एवरेज निकाल देते हैं। ठीक है जी। जैसे मैं आप लोगों को एक एग्जांपल देता हूँ कि एवरेज का सबसे अच्छा एग्जांपल क्या है। आप लोग अपने बाइक में पेट्रोल कंज्यूम होने की एवरेज निकालते हो। जब आप बोलते हो जैसे एग्जांपल के लिए कि भाई तेरी बाइक कितना एवरेज देती है, सो मान लीजिए कोई बोलता है कि 50 किलोमीटर्स पर लीटर, कि ये एक लीटर में ऑन एन एवरेज 50 किलोमीटर चल जाती है। ठीक है जी। अब एग्जाम्पल ले लो कि मान लो आप पे दो बाइक्स हैं, आप उनको बदल बदल के चलाते हो एंड आप उन दोनों से एक एवरेज निकालना चाहते हो। आपके मन में आया कि भाई मैं अलग अलग एवरेज तो जानता हूँ इनकी, बट मैं एक कंबाइंड एवरेज भी निकालूंगा। मान लीजिए कि मैंने एक बाइक चलाई है 1000 किलोमीटर और दूसरी चलाई है 1500 किलोमीटर एक मंथ में। So I want to know the combined average of these two bikes. तो मैं सीधा बोल पाऊँ कि भाई मैं महीने का हर एक बेसिकली लीटर में ऑन एन एवरेज इतना किलोमीटर चल लेता हूँ। ठीक है जी। सो, इसको जो फॉर्मूला है that is quite simple. Formula, जैसे मैंने फॉर्मूला लिखा है आपका दो सीरीज का एग्जाम्पल लेके, लेकिन हम एग्जाम्पल तीन सीरीज का भी करेंगे सो that कि आप फॉर्मूला बनाना सीख पाएँ। जितनी सीरीज बढ़ती जाएंगी उतना ही फॉर्मूला भी मॉडिफाई होता जाएगा। एज सच कोई फॉर्मूला टिपिकल नहीं है तो बात समझेंगे। फॉर्मूला बहुत सिंपल है combined mean का। Combined mean को डिनोट करने के लिए मैंने यहाँ पे जैसे सीरीज वन एंड सीरीज टू है बच्चों, सो यहाँ आप लिखते हो एक्स बार वन टू, ये वैसे ट्वेल्व हो गया लेकिन this means that this is the combined mean. ठीक है जी, ये combined mean को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये वन एंड टू नाम है, इनको डिस्टिंक्टली नहीं आ, समझना है, हमें इसे ट्वेल्व नहीं लेना है। ठीक है जी। यहाँ पे ये ए और बी भी हो सकते हैं, जैसे बाइक ए और बाइक बी, तो यहाँ मैं लिख देता ए बी। ठीक है। सो एक्स बार और हमेशा से हमारा mean डिनोट करता है। अब आगे हम चलते हैं अपने एग्जाम्पल की तरफ। तो एग्जाम्पल बहुत सिंपल सा है हमारा। ये हमारा एग्जाम्पल है। एन वन माने होता है number of observations in first series, कितने नंबर्स थे वो, ठीक है, सो that was ten. Mean हमको दे रखा है पहली सीरीज का पाँच, एन टू दे रखा है बारह, मतलब दूसरी सीरीज में ऑब्जर्वेशंस का नंबर है बारह और दूसरे का mean दे रखा है बच्चों आठ। ठीक है जी। अब यहाँ पे आपको you need to find the combined mean. As you can see the formula above, it's quite simple to put this formula.
Ten multiplied with five plus twelve multiplied with eight divided by ten plus twelve, so that would be fifty, twelve eight ज़ा ninety six upon twenty two, so this would be one forty six upon twenty two. जो भी हमारा डिवाइड होकर आएगा वो हमारा आंसर हो जाएगा। <clears throat> सिंपल सा केस, ठीक है जी। अब हम बात करते हैं हमारे उस केस की जिसमें हमारी तीन सीरीज हमको गिवन होती हैं, ठीक है जी। सो अगर हमको तीन सीरीज गिवन है मान लीजिए, सो जो क्वेश्चन है, जो एग्जाम्पल है हमारा, that would look like this. N one, N two, N three, तीन सीरीज हो गई एंड तीन mean भी गिवन है रिस्पेक्टिव। अब भाई उसका जो फॉर्मूला मैंने लिख दिया है, सिंपल है बहुत ज़्यादा, N one X one, N two X two, N three X three, N one plus N two plus N three, ठीक है जी। मान लीजिए चार सीरीज हो जाती तो N one X one plus N two X two plus N three X three plus N four X four. जिन लोगों को थोड़ा कंफ्यूजन है या जिन लोगों पे टेंथ के बाद maths नहीं थी या maths वीक थी या कुछ थोड़ा बहुत भूल गए हैं, वो ये ध्यान रखें कि इस डॉट का मतलब मल्टीप्लाई होता है, ठीक है जी। तो कंफ्यूज नहीं होंगे इस चीज़ में। इसको पुट कर देते हैं वैल्यूज़ को, हम इसको वैल्यूज़ पुट करते हैं तो क्या होगा, एन वन है हमारा टेन और mean वन है हमारा पाँच, एन टू है हमारा बारह, mean टू है हमारा आठ, एन थ्री है हमारा पंद्रह और mean थ्री है हमारा चार, अपॉन में N one, N two, N three. जब हम इसे सॉल्व करते हैं तो ये हमारा आता है fifty, ninety six and sixty upon में थर्टी सेवन। सिंपली जब आप इसको जोड़ते हो तो you will get two hundred six divided by thirty seven. इसको आप सिंपली डिवाइड कर दीजिए, जो आपका आंसर होगा वही आपका combined mean है तीनों सीरीज का। सो इस वीडियो में हमने combined mean निकालना सीखा बहुत ही सिंपल मैनर में। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। कोई भी सजेशन आप लोगों को हमारे लिए हो सो आप नीचे हमारे कमेंट्स में हमको बता सकते हैं। दूसरी बात, आप लोगों को अगर कोई डाउट आता है इसके बाद भी या फिर आप मेरे से कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं सो आप मेरे ईमेल पे लिख सकते हैं या फिर हमारे instagram पेज पर हमको डीएम कर सकते हैं, that is G R underscore commerce, ठीक है जी। So thank you very much and please subscribe to our channel.